अस्सलाम वालेकुम my dear student. आज हम valuing others chapter number six कर रहे हैं। Valuing Others का मतलब है दूसरों की आ, दूसरों को अहमियत देना, दूसरों की कदर करना। ये आपकी एक फ़ोटोग्राफ है, आप इससे क्या समझे हैं? What made you so sad? Sister Ayesha is asking. Sister Ayesha अपने भाई से पूछ रही है, what made you so sad, तुम इतने उदास क्यों नज़र आई हो, आ रहे हो? Brother Faraz said I am not like others, मैं दूसरों जैसा नहीं हूँ। आप देख रहे हैं कि he is a special child, ये स्पेशल चाइल्ड है, व्हील चेयर पे बैठा हुआ है और इसके साथ कुछ और फ्रेंड्स भी हैं जिन्होंने क्रचेस बैसाखियों पे खड़े हैं और उसकी बहन उसे कह रही है यस you are तुम दूसरों जैसे नहीं हो, Allah made you special because you are a math genius. कि अगर तुम्हें अल्लाह ने एक डिसेबिलिटी दी है, एक आ, कमी है, तो उसकी बजाय तुम मैथ जीनियस हो, तुम मैथ बहुत अच्छा करते हो। तो my dear student, हम में से हर एक के अंदर खामियां भी हैं, खूबियां भी हैं। अगर अल्लाह ताला किसी को कोई जिस्मानी कमज़ोरी या ज़हनी कमज़ोरी के साथ पैदा करता है तो उसके साथ उसको और अच्छी चीज़ें भी अता करता है। तो हमें कभी किसी को एहसास नहीं होने देना चाहिए कि वो कमतर है। Special needs issues in children, बच्चों में बहुत से स्पेशल इश्यूज हो सकते हैं। मेडिकल प्रॉब्लम की वजह से उन्हें कुछ व्हील चेयर यूज़ करनी पड़ सकती है। डेवलपमेंटल इश्यूज हो सकते हैं, उनकी हाइट बहुत बड़ी या छोटी हो सकती है। लर्निंग इशू हो सकते हैं कि उनको थोड़ी देर से समझ आता हो, और बिहेवियरल इश्यूज भी हो सकते हैं कि वो बदतमीज़ी करते हों, और मेंटल हेल्थ उनकी जिस ज़हनी हालत जो है वो भी थोड़ी सी फ़र्क हो सकती है। तो ऐसे बच्चों के साथ, अपने साथियों के साथ हमें अच्छा सलूक करना है। Valuing other means seeing difference as something positive. जब अपने आप से आप आ, किसी को फ़र्क देखें तो वैल्यू अदर का मतलब ये है कि आप पॉजिटिव, मुस्बत अपने आप को रखें दूसरे में फ़र्क महसूस करते हुए। It means trying to understand how others think and feel. इसका मतलब मानी ये है कि आप इस बात को समझें कि दूसरे कैसे सोचते हैं और कैसे महसूस करते हैं। And knowing that this help you as well as them. और उनको समझना, उनके एहसासात की कदर करना आपकी मदद भी करेगा और उनको भी फ़ायदा देगा। All persons are created equal, that we should value not only the similarities but also the differences in other people. Similarities एक जैसी चीज़ों को भी और डिफरेंसेस जो दूसरे लोगों से फ़र्क चीज़ें हों, हमें उन सब को वैल्यू करना चाहिए, उन सब की कदर करनी चाहिए।
अब कौन से बिहेवियर आते हैं? सबसे पहला तो एक्सेप्टेंस है, यानी कबूल करना। Valuing others for who they are now, not trying to change them but to understand them. Acceptance का मानी ये है कि जो कुछ जैसा भी है उसको आप वैसा ही रहने दें, उसे तब्दील करने की कोशिश ना करें बल्कि उसको समझने की कोशिश करें। फिर नेक्स्ट स्टेप है appreciation. Valuing others means that you can and make an effort to see things that you value in them. If we can learn to appreciate something in the other person, we can build a relationship different from competitiveness, from hatred, from alienation. अगर हम दूसरे को समझने की कोशिश करें और उसके अंदर जो खूबियां हैं उनको अप्रिशिएट करें तो हम एक दूसरे के दोस्त बन सकते हैं। मुकाबलेबाजी, नफ़रत और दूसरे को अकेला छोड़ना जैसी बुरी आदतें हमारे अंदर नहीं पैदा होंगी। तो हमें हमेशा दूसरों में अच्छी बातें तलाश करनी चाहिए। सी गुड इन अदर्स। जब हम अच्छी बातें दूसरों में देखेंगे तो हम उनको अप्रिशिएट करेंगे, उनको मोहब्बत देंगे। Expectation, valuing others not just for what they are but for what you know they can be. कई दफ़ा आपका दूसरे को बताना कि तुम्हारे अंदर ये खूबी है, तुम इसे और बढ़ा सकते हो, तो वो और ज़्यादा बेहतर हो जाता है। तो आप अपनी एक्सपेक्टेशन बनाएं कि हाँ, अगर तुम्हें ये तुम्हारे अंदर खामी है तो ये खूबी है जिसके ऊपर तुम मेहनत करो तो तुम और ज़्यादा बेहतर हो सकते हो। और फिर ग्रेटिट्यूड, ग्रेटिट्यूड कहते हैं शुक्र का रवैया। I am happy because I am grateful. I choose to be grateful. मैं खुश हूँ क्योंकि मैं शुक्रगुजार हूँ, और मैं किस लिए ग्रेटफुल हूँ? क्योंकि मैंने खुद इसको चूज़ किया है। The gratitude allows me to be happy. और जो शुक्र अदा करना है वो मुझे खुश बनाता है, खुश रखता है। तो हमें हर हाल में खुश रहना तभी आएगा जब जो कुछ भी हमारे पास है हम उस पर ग्रेटफुल हों। You cannot change other people, you can only change yourself. आप किसी और बंदे को तब्दील नहीं कर सकते, सिर्फ अपने आप को तब्दील कर सकते हैं। अपनी जो ऐनक लगाई हुई है उससे दूसरों के अंदर अच्छाई तलाश करें, अपनी खामियों पे नज़र रखें, क्योंकि हमारा बस सिर्फ अपने ऊपर चलता है। Don't try to change other people.
ऑफर इंकरेजमेंट, सपोर्टिव बने। अगर आपको कोई अपने से डिफरेंट बंदा नज़र आता है, बच्चा नज़र आता है, तो उसे सपोर्ट करें, उसे इनकरेज करें कि एटलीस्ट वो बाकी सब लोगों के साथ पढ़ने की कोशिश कर रहा है, अच्छे काम करने की कोशिश कर रहा है। Smile and take time to ask how are you, good listener बने, मुस्कुरा के दूसरे का हाल अहवाल पूछें कि हाउ आर यू। फिर है इनवाइट, दूसरों को अपने साथ इनवाइट करें अपनी पढ़ाई के लिए, गेम के लिए, और इन्वॉल्व करें। जो स्पेशल नीड के चिल्ड्रंस हैं उन वो भी नॉर्मल इंसानों की तरह सोचते हैं, उन्हें आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, हेल्प की ज़रूरत है। उन्हें खेल में अपने साथ खिलाएं, उन्हें अलहदा ना, अकेला ना छोड़ें। डोंट बी रूड, और उनके साथ बदतमीज़ रवैया इख्तियार ना करें। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।